तो हेलो गाइज तो आज हम बात करने वाले स्प्रिट बर्कस्टर के बारे में और उसकी ओडियो की सेटिंग्स के बारे में तो चले वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देली के साथ तो सबसे पहले आप स्प्रीड बार्कस्ट ओपन कर लेते हैं जो कि मैंने ओपन औरेडी ओपन कर रखाए बाद में आपको यहां से तूस में जाना होगा तूस में जाने के बाद आपको नीचे में सबसे यहां पर आना है सेटिंग्स ओप्शन पर यहां पर अप्शन आने के बाद यहां पर आपको जाना है और्डियू सेटिंग्स में यहां पर आप देख सते हैं कि यहां पर जो है और्डियू प्रिविव मैक्रोफान रख दीजे इसको भी डिफ़र्ड delay जो है वो on कर दीजे और volume range 100% कर दीजे अब यहाँ पर आपको देखना है कि यहाँ पर जो आपको बोसर option मिल जाते है लेकिन आपको पहला option चूज करना है copy left to right यहाँ आपको श्लिक करने के बाद अगर आपको यह नहीं पता कि यह यह कैसे can be the हो माजुआ यहाँ को शाउंड की सेटिंग्स में जाना होगा और या कि पर है कि यहां पर आना होगा ठीक है यहां पर आने के बाद आपको यहां पर क्लिक करना होगा अब जाये कोन से भी यहां पर चाहिए आपका डेस्टप का सांड और फिर माइक्रोफन है आपको दोनों जागा पर आज यहाप पर आने के बाद आपको यहाप आपको advance में click करना है यहाप आपको दिखाई दे रहा हूँगा 48 thousand तो यहाप आपको simple सा ok कर देना है और यहाप आपको 48 के 40 को आपको select कर लेना है और इसको apply कर लेना है इसको ok कर देना है तो इसकी जो sound quality है हम check करने वाले तो यहाँ पर सिंपल सा रिकॉर्ड क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो रिकॉर्डिंग है वो शुरू हो गई है तो नमस्कार दूस्तों मेरा नमस्कार दूस्तों अगर आप चानल पर नए तो चानल को सब्सक्राइब कर लेजे और बेल आइकन को को मिल सेगे अगर आप मेरे सब्सक्राइब करना जाते हैं तो डिस्कॉर्ड सर्वर की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखिये तो आप से आप जॉइन होके मुझे जो डियम कर सकते हैं तो इसकी जो रिकॉर्डिंग क्वालेटी है वह हम देख लेते हैं कि इसकी रिकॉर्डिंग क्वालेटी कैसी है थोड़ा सा है लोडिंग मेरा नमस्कार दोस्तों अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे और बेल आइकन को प्रेस कर दिजे ताकि जो वीडियो की नूट्रिक्रेशन है आप को मिल सेगे अगर आप मेर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो मिलते हैं अगले वीडियो के लिए तब तक के लिए धन्यवाद